तो इस महीं ने बहुत सरी वैफ सीरीज और मूवीज लाँच होने वाले हैं अभी कुछ गंटों पहले हैं हमें लाव उस्टा का टेलर देखने के लिए मिलता है जो कि काफी माइंड ब्लूइंग था इस मूवी में आप लोग क्या देखने के लिए मिलेगा जो कि एक सेंस्टिम मुद्धा कवर करती है तो यह एक नियूलिमेरेट कबल की स्टोरी होने वाली है जो कि जिंदर हैने की लड़ाई लड़ रहे हैं किसी और से नहीं अपने परिवार से उनका फैरी टेल ड्रीम खतम होता हुआ देखाए देता है जब उनके पीछे एक रूटलेस गेक्स्टर पढ़े आता है अब वो कबल हर मोर पर खौप के साहे में जी रहे हैं अब आसले एक गेम स्टार्ट होता है इस फैमिली को लोगों को मारने जैसी चीज़े भी छोटी लगती है क्योंकि शादी के तुरंत बाद उनको पुलिस प्रटेक्शन क्यों ही दी जा रही है और बॉबी देवल का आश्रवाला लोग भाई सा बोले तो साइलेंट किलर इस ट्रीलर में एक सीन आता है जिसके साइड में की स्टोरी चल रही होती है ये शोदो में ये नेम क्रिशन जी को मार्टी काती हुए पकड़ा और यहाँ पे क्रिशन बिल्कुन बखर रहे है और जैसे ही उन्हेंने मूग खुला तो क्या देखा ब्रहम हांट और साइट के बेग्राउंड में बज़न नहीं चल रहा होता है आपको बेग्राउंड में बहुत जाधा खून खराबा मिलता है मतलब कि इस में थोड़ी बहुत माइफिलोगों भी जोड़ी गई है और जिस तरीके से बपावी दिवलोगों को मार रहे है मतलब कि जिता काम देख रहा है बंदा उतना ही जाना टेंजर जिसको देखने के बाद समझ बाता है कि बंदा बहुत बड़ा गेंगस्टा रहा है और एक शब्द में इसको explain किया जाए तो बुला जाएगा इसको silent killer जिसको अब श्यानना को जिंदा पकड़ने का काम मिला है आखिर जोती मुझे जिंदा वापस चाहिए अपने हाथों से गार डूंगे और बॉबी दिवली यहां पे इतने बड़ा के एक्श्र दिखने वाला है कि वो नॉर्मल लोग हो किया पुलिस बालों को भी नहीं चोड मुवी कब लाउंच होने वाले है 25 फैब को जो कि आपको ची फाइब में देखने के लिए मिलेगे है और अगर आप लोगों को यह ट्रेलर कर रेव्वी पसंद आया हो तो चैनल सब्स्राइब करना बिलको मत पूलना इतने हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए प्मा